नमस्कार दोस्तो मैं विकास मलोत्रा स्वागत करता हूँ आपका लाल किताब स्टो सेंटर चैनल पर दोस्तो आज के वीडियो में गाएं के पैर की मिट्टी जहां गाएं बैठती है चाहे वो गौशाला हो या कहीं और जगा पर हो जो गाएं के पैर की मिट्टी होती है उससे बहुत सारे उपाई किये जाते हैं आज जो मैं आपसे इस वीडियो में बात करने जा रहा हूँ उनमें मैं दो पूरानों के आपको रेफरेंस दूँगा जहां से ये उपाई लिए गए हैं और दो लाल किताब के उपाई जो अलग-अलग समय पर कराएं गए और जिसका काफी लाब हुआ है लोगों को आप भी वो उपाई अपना कर लाब कमा सकते हैं अपसे पहला ये समझना पड़ेगा आपको कि गाएं जो है वो शुक्र से संबंदित है और जो मिट्टी है वो भी शुक्र से संबंदित है अब जहां भी गाएं बैठती है गाएं उस जगा को अपने खुरों से खुरचती है इसलिए उस मिट्टी को गोखुर भी कहते हैं तो जब उस जगा पर मिट्टी को खुरचा जाता है अगर उस मिट्टी से कुछ उपाई किये जाएं तो गाएं की जो energy है वो उस मिट्टी के अंदर होती है और उस मिट्टी से फिर चमतकारिक results मिल सकते हैं सबसे पहला जो उपाया आप से बात करने जा रहा हूँ ये लिखा हुआ है सकंद पुरान में सकंद पुरान में लिखा हुआ है मान लीजे आपको पैसे की बहुत जादा कमी रहती है या आपका कोई business है व्यापार है नया आप शुरू करने जा रहे हैं नए घर में प्रवेश करने जा रहे हैं तो वहाँ पर गाएं के पैरों की मिट्टी का प्रयोग किया जाता है वो किस तरह से जहाँ पर भी गाएं बच्छडे को जनम देती है आपको ये देखना पड़ेगा वहाँ से मिट्टी लानी है जहाँ पर गाएं ने किसी बच्छडे या बच्छिया को जनम दिया है और दोस्तो इसमें अगर देसी गाएं हो जाए तो वो बहुत जादा अच्छ है क्योंकि ये जितने भी उपाये हैं ये तब जादा काम करते हैं जब देसी गाएं हो अब बहुत सारे लोग कहेंगे कि देसी गाएं शेहरों में उपलब्द नहीं है तो ठीक है गौशाला तो ह पर देशी काई मिल जाती है और सबसे बड़ी बात है अगर आपको उपाय करने है तो थोड़ी मेहनत आपको ही करनी पड़ेगी आपको गौशाला ढूड़नी पड़ेगी और वहां से वो मिट्टी लानी पड़ेगी तो जहां पर भी गाये ने किसी बच्छरे या बच्छिय आपको जनम दिया है वहां से उस जगा की थोड़ी सी मिट्टी लेहें और जो नए घर में आप प्रवेश करने जा रहे हैं नई दुकान में प्रवेश करने जा रहे हैं पैसों की बहुत जादा कमी रहती है आपको तंगी बनी रहती है तो उस जगा पर थोड़ा सा तो वो गौम आता कि आशिरवात की तरह काम करेगा तो आपको पैसों की समस्या हो या आपकी नई दुकान खुलने वाली और आप चाते हैं कि अच्छा महूरत हो जाए गाएं में 33 कोटी देवी देवताओं का वास माना गया है और गाएं में ये माना जाता है कि सभी ग्रह समावेश होते हैं तो अगर आप गाएं के पैर की मिट्टी का ये उपाए करते हैं तो ये आपको अच्छे रिजल्ट्स दे सकता है खासकर तब जब आप नया कोई कारोबार शुरू करने जा रहे हैं गाएं के पैर की मिट्टी अगर आप ले आते हैं जहां गाएं बैठती है वहाँ पर उसके पैर के नीचे की मिट्टी अगर आप ले आएं उस मिट्टी को अगर आप नेमित तोर पर उस मिट्टी से तिलख करेंगे तो अगर आपके विवा में कोई बाधाएं आ रही है विवा लास्ट मुमेंट पर जाकर अगर कोई बात तूर जाती है काम नहीं बन पाता तो वो जो कारे नहीं सफल हो पा रहा था वो बनना शुरू हो ज़ता है क्योंकि शुक्र का आशिरवाद आपको मिलता है और अगर किसी केस में किसी किसी कपल को ऐसी प्रॉबलम है कि डिलीवरी नहीं हो पारी ठीक से या तो कंसीव नहीं होता या डिलीवरी के समय एबॉर्शन हो जाता है तो उसके लिए इस उपाई को थोड़ा सा मॉडिफाई करेंगे आप एक तो यह है कि गाएं जहां बैठती है उसके पैर के नीचे की मिट्टी आप ले हैं उस मिट्टी से जो लेडी है वो रेगुलर बेसिस पे उसका तिलक करती रहे और बाकी जो मिट्टी बची हो वो एक सफेद कपड़े में डाल कर जहां पर वो जादा समय तक रहती है वहां पर वो रख ले और जब डिलीवरी हो जाए तो उसके बाद उस मिट्टी को प्रवा कर देना है तो यह उपाई भी बहुत जादा लापकारी साबित हुआ है इस उपाई को भी आप आजमा के देख सकते हैं इस दो उपाई मैंने आपसे बात करें अब तीसरा उपाई मैं आपसे बात कर रहा हूँ लाल किताब का अगर व्यापार नहीं चल रहा व्यापार में कोई न कोई बाधाएं आती चली जा रही है तो क्या होता है कि शुक्र जब भी अकेला हो जाए तो ऐसा देखा गया है कि शुक्र को अगर बुद्ध की सपोर्ट ना मिले बुद्ध है आपका व्यापार शुक्र यहां अकेला हो गया मान लीजे तो फिर काम नहीं बन पाता तो ऐसे केसिस में शुक्र को बुद्ध की सपोर्ट देने के लिए हम क्या करते हैं गाएं के पैर के नीचे की मिट्टी लियाएं मिट्टी लाने के बाद उसमें थोड़ा सा जो हरीमूंग की डाल है उसको अच्छे से पीस लीजे उसको उसमें मिक्स कर लीजे मिक्स करने के बाद उसको सुखाने के बाद उसकी गोलियां बना लीजे और ये इन में से छे गोलियां रोज 27 दिन तक या तो आप किसी मंदिर में दे दें या फिर इसको जल प्रवा कर दें तो आप देखेंगे शुक्र और बुद्ध को मिलाने से आपके व्यापार का भी जो प्रॉब्लम्स आ रही थी व्यापार नहीं चल पा रहा था या व्यापार में बार-बार उतार चड़ाव बहुत जादा आ रहे थे आप बहुत सारे कोई और उपाय करने ही से पा रहे थे म पहेंगे उपाय आप नहीं कर सकते तो उस केस में 27 दिन लगातार ये उपाय किया जाए और खासका जब जल प्रवा किया जाए तो शुक्र और बुद्ध को मिलने से शुक्र की को सपोर्ट मिलती है बुद्ध की तो ऐसे केसिस में व्यापार चलने की जो चांसेस हैं वो भ खाल किताब में तो शुक्र अगर खराब हो जाए तो स्किन डिलेटिड प्रॉब्लम्स देखने को मिलती हैं स्किन पे पैचेज हो रहे हैं या स्किन की क्वालिटी खराब हो रही है स्किन में ग्लो नहीं रहा है तो ऐसे केसिस में ये किया जा सकता है कि गाएं के पैर के न नहाने से पहले थोड़ी देर के लिए पांच या साथ मिनट तक पहले आप अपलाई कर दें इसको उस जगह पर खासकर जहांपर पैचेज हैं तो skin related problem से भी आपको निजात मिलेगी अब एक problem और बहुत देखी गई है sexual problems चाहे वो sperm count कम होने की problem है या excessive कुछ लोग ऐसे होते हैं कि भोग विलास में डूबे रहते हैं तो उसकी वज़ा से sexual problems आ गई तो ऐसे cases में ये किया जा सकता है कि गाएं के पैर की मिट्टी आप ले हैं उसमें थोड़ी सी मुलतानी मिट्टी मिक्स कर लें और private parts पे अपने लगाएं और उसके बाद नहा लें तो उससे भी जो आपकी sexual problems आ रही थी उनमें भी कमी देखी गई है ये बहुत effective उपाय है अगर आप करके देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि इस उपाय का फायदा होता लेकिन ये उपाय को थोड़ा regular basis जैसे मैंने का 43 days जरूर करके देखिए लोग क्या करते हैं एक या दो दिन उपाय करा आपने एक या दो दिन उपाय से बात नहीं बनेगी कम से कम 43 days उपाय करके देखिए इसमें तो आपके कुछ खास पैसे भी नहीं लगने आप इसको विश्वास से करेंगे जरूर इसका फायदा होगा आशा करता हूँ दोस्तो वीडियो पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक करें बाकी लोगों के साथ भी शेयर करें और चैनल पे नए है या आप तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर दें बेल बटन को पुछ करना ना भूलें ताकि समय पर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको आती रहे किसी भी तरह के जो तीशिये परामच के लिए हमारी वेबसाइट्स पर विजिट करके अपॉंट्मेंट बुक कर सकते हैं जिनका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है धन्यवाद दोस्तो